तो और भाई लोग, क्या हाल चाल है यार? तो भाई कौन सा superhero कितना पावरफुल है वो उसकी एंट्री से ही पता लग जाता है। और जो superhero जितना महान और पावरफुल होता है उसकी एंट्री भी उतनी ही महान और ग्रैंड होती है। तो आज हम ऐसे ही पांच SUPERHEROES की एंट्री देखने वाले हैं जिसकी एंट्री को देखकर थिएटर में फैंस की चीखें निकल गई थी। लेकिन उससे पहले Please Video को पूरा देखना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Number five, Batman. Batman DC का ऐसा कैरेक्टर है जिसके ऊपर डीसी में इतनी मूवीज बन गई हैं जितनी किसी और कैरेक्टर की नहीं बनी। लेकिन बैटमैन की मूवीज के अंदर एक बात बहुत मस्त होती है कि सभी बैटमैन मूवीज में बैटमैन की एंट्री बहुत कमाल की होती है। लेकिन इन सभी मूवीज में सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली एंट्री रॉबर्ट पैटिंसन के बैटमैन की है, जिसकी मूवी अभी पिछले साल ही रिलीज हुई थी। बैटमैन की इस एंट्री को बहुत ही ज्यादा डार्क और डेंजरस माना जाता है। बैटमैन की इस एंट्री को देखकर ये साफ पता लग गया था कि ये यहाँ किसी से बात करने तो नहीं आया है, वो यहाँ इन सब की जम के धुलाई करने आया है। इस सीन के अंदर बैटमैन का स्लोली वॉक करना और बैटमैन की इस एंट्री को देखकर इन सब की फट जाना और बैटमैन के द्वारा इन सब की धुलाई करना, ये सब बैटमैन की इस एंट्री को बहुत कमाल बना देते हैं। और यही कारण था कि लोगों को ये बैटमैन की एंट्री बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगी थी। Number four, Hulk. वैसे तो अपना हल्क बहुत खतरनाक है और उसकी एमसीयू में अब तक जितनी भी एंट्री हुई है वो सभी अपने आप में बहुत कमाल की थी। जैसे थॉर रैग्नारोक में सकार पे थॉर के सामने आने वाली एंट्री और इन्फिनिटी वॉर में थैनोस से फाइट वाली एंट्री। हल्क की सभी एंट्रियां बेस्ट ही रही हैं। लेकिन हल्क की सबसे ज्यादा पावरफुल एंट्री की बात करें तो वो थी साल 2012 में आई द एवेंजर्स के अंदर। द एवेंजर्स के फाइनल फाइट में जब अपने पांचों एवेंजर्स चित्तौरी सेना के सामने वीक पड़ने लग जाते हैं, तब वहां एंट्री होती है ब्रूस बैनर की, जो कि बैनर से हल्क में ट्रांसफॉर्म होता है और अपने एक पंच में चित्तौरी सेना के शिप के टुकड़े टुकड़े कर देता है। और यही सबको पता लगता है कि अपने हल्क की पावर कितनी ज्यादा है और हल्क की ये एंट्री फैंस के लिए सबसे ज्यादा ग्रैंड बन जाती है। Number three, Iron Man. अभी आयरन मैन की भी एमसीयू में सारी एंट्रियां कमाल की ही रही हैं, जिसमें हम बात करें आयरन मैन टू में उसके स्टार एक्सपो में आने की या सिविल वॉर में हेलीकॉप्टर से उड़ते हुए उसके सूट पहनने की। लेकिन आयरन मैन की सबसे बेस्ट एंट्री तो इन्फिनिटी वॉर के अंदर ही मानी जाती है। इन्फिनिटी वॉर में जब थैनोस के चेले डॉक्टर स्ट्रेंज का टाइम स्टोन को लेने आते हैं और टाइम स्टोन को पाने के लिए वो हर जगह तबाही मचाने लगते हैं, तब इस सीन में एंट्री होती है अपने आयरन मैन की, जो एक कमाल के वॉक के साथ अपने नैनोटेक के बने सूट मार्क फिफ्टी को पहनता है। ये एंट्री सीन इतना कमाल का होता है कि जितने लोग इसको थिएटर में देख रहे थे उनकी तो चीखें निकल जाती हैं और ये आयरन मैन की सबसे बेस्ट एंट्री बन जाती है। Number two, Thor. वैसे तो थॉर तूफान का देवता है और इसकी एंट्री हमेशा एक गॉड वाली ही रही है और इन्फिनिटी वॉर में बहुत सारे SUPERHEROES की एंट्री कराई गई जो अपने आप में सारी कमाल की ही थी। बट फैंस को थॉर की जो एंट्री कभी नहीं भूलती वो है इन्फिनिटी वॉर के अंदर वकांडा में। वैसे तो इस मूवी में अपने थॉर के पास कोई वेपन नहीं होता और इसीलिए वो अपने लिए एक नया वेपन बनवाता है और जब उसका वेपन बन जाता है तो वो उसकी हेल्प से बाइफ्रॉस्ट ओपन करके सीधा वकांडा में एंट्री लेता है और वो इस एंट्री के साथ हजारों हजार एलियंस को भी मार देता है। और थॉर की ये एंट्री इतनी ज्यादा ग्रैंड होती है कि वहाँ खड़े सारे SUPERHEROES के भी होश उड़ जाते हैं। और इस टाइम पे थॉर अपने सबसे पावरफुल फॉर्म में होता है और इसी वजह से जब वो अपने स्टॉर्म ब्रेकर से थैनोस पे हमला करता है तो थैनोस छह इन्फिनिटी स्टोन के पावर के साथ भी उसको रोक नहीं पाता और थॉर का स्टॉर्म ब्रेकर थैनोस के सीधा छाती में जा घुसता है। नंबर एक, स्पाइडरमैन। वैसे तो स्पाइडरमैन आज तक का सबसे ज्यादा फेवरेट superhero रहा है ऑडियंस के बीच में और इसकी सारी एंट्रियां हमेशा से ही कमाल की रही हैं, लेकिन स्पाइडरमैन फैंस को वो एंट्री शायद ही भूलेगी जो स्पाइडरमैन नो वे होम में टोबी और एंड्रू वाले स्पाइडरमैन ने ली थी। इस सीन में जब पीटर का दोस्त नेड डॉक्टर स्ट्रेंज के स्लिंग रिंग से पीटर को ढूंढने के लिए पोर्टल खोलता है तो पोर्टल से पहले अपना एंड्रू वाला स्पाइडरमैन और फिर टोबी वाला स्पाइडरमैन पोर्टल के अंदर आता है, जो फैंस के बीच में सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाला स्पाइडरमैन का एंट्री था। और जो लोग भी इस एंट्री को थिएटर में देख रहे थे वो तो भाई इमोशनल ही हो जाते हैं इस सीन को देखकर। तो ये थी आज तक की सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली पांच superhero एंट्रीज। आपको अगर ऐसे टॉपिक पे और वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं तुमसे मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।